नमस्कार दोस्तों, हाजिर है आपके सामने प्रश्नोत्तर वाटिका क्लास पाँच, पार्ट दो, पंच परमेश्वर। इसका पहला प्रश्न है, जायदाद की रजिस्ट्री होते ही जुम्मन का व्यवहार बदल गया है, इससे जुम्मन के स्वभाव के बारे में क्या पता चलता है? इसका उत्तर होगा, जायदाद की रजिस्ट्री होते ही जुम्मन का व्यवहार बदल गया, इससे जुम्मन के स्वार्थी स्वभाव के बारे में पता चलता है। प्रश्न ख है, मैं अलग पका खा लूँगी, खाला ने ऐसा क्यों कहा? इसका उत्तर होगा, जुम्मन की पत्नी करीमन रोटियां देने के साथ कड़वी बातें भी सुनाने लगी। कुछ दिन खाला ने सब कुछ सुना, पर जब न सहा गया तो अंत में उन्होंने कहा, बेटा तुम्हारे साथ मेरा निबाह न होगा, मैं अलग पका कर खा लूँगी। इसके बाद तीसरा प्रश्न है, प्रश्न ग, जुम्मन ने खाला को रोटी कपड़ा देना क्यों कबूल किया था? इसका उत्तर होगा, खाला ने अपनी सारी जायदाद जुम्मन के नाम लिख दी थी, इसलिए जुम्मन ने खाला को रोटी कपड़ा देना कबूल किया था। प्रश्न घ है, फैसला सुनते ही जुम्मन सन्नाटे में क्यों आ गए? इसका उत्तर होगा, जुम्मन को उम्मीद थी कि अलगू चौधरी उस उनके मित्र है और उनके हक में फैसला देंगे, लेकिन अपने खिलाफ फैसला सुनते ही जुम्मन सन्नाटे में आ गए थे। अगला प्रश्न है, सरपंच का आसन ग्रहण करते हुए जुम्मन में कौन सा भाव पैदा हुआ? इसका उत्तर होगा, सरपंच का आसन ग्रहण करते हुए जुम्मन में अपनी जिम्मेदारी का भाव पैदा हुआ था। अब चलते हैं प्रश्न नंबर दो पर। इसमें सही विकल्प पर निशान लगाना है। प्रश्न है, जुम्मन का मित्र होते हुए भी पंचायत में अलगू ने उनके खिलाफ फैसला क्यों दिया था? इसमें पहला ऑप्शन है, अलगू सच्चा मित्र नहीं था। दूसरा ऑप्शन है, जुम्मन के घमंडी स्वभाव से अलगू नाराज था। तीसरा ऑप्शन है, सरपंच का स्थान ग्रहण करने वाले व्यक्ति निष्पक्ष होकर न्याय करता। तो इसमें थर्ड होगा, सरपंच का स्थान ग्रहण करने वाला व्यक्ति निष्पक्ष होकर न्याय करता है। अब चलते हैं प्रश्न ख, जुम्मन शेख ने समझू साहू के विरुद्ध फैसला दिया कि बैल का पूरा दाम अलगू चौधरी को <clears throat> दे, क्योंकि जुम्मन शेख ने सरपंच बनकर साहू समझू साहू से बदला लिया। दूसरा ऑप्शन है, जुम्मन शेख ने अपने मित्र अलगू चौधरी का पक्ष लिया। तीसरा ऑप्शन है, बैल की मृत्यु केवल इस कारण हुई थी कि उसे कठिन परिश्रम लिया गया था और दाने चारे का प्रबंध नहीं किया। तो इसका होगा तो इसका होगा ऑप्शन नंबर तीन ठीक। बैल की मृत्यु केवल इस कारण हुई थी कि <clears throat> उससे कठिन परिश्रम लिया गया था और उसके दाने चारे का प्रबंध नहीं किया गया। अब चलते हैं प्रश्न नंबर तीन पर। कहानी से संबंधित वाक्य गलत क्रम में लिखे गए हैं, उन्हें सही क्रम में लिखना है। ये वाक्य दिए गए हैं सात वाक्य, इनको सही क्रम में लिखना है। जुम्मन ने लंबे चौड़े वायदे करके वह जायदाद अपने नाम लिखवा ली थी। दूसरा वाक्य है, थोड़ी देर बाद जुम्मन अलगू के पास आए और उनके गले से लिपट गए। तीसरा वाक्य है, जुम्मन शेख की एक बूढ़ी खाला थी। चौथा है, सरपंच का आसन ग्रहण करते हुए जुम्मन ने अपनी जिम्मेदारी का भाव पैदा हो गया था, पैदा हुआ। अगला वाक्य है, उनके पास थोड़ी जायदाद थी, परंतु उनके निकट संबंधियों में कोई न था। अगला वाक्य है, एक दिन संध्या के समय एक पेड़ के नीचे पंचायत बैठी। नेक्स्ट वन is Algu Chaudhary <clears throat> ने जुम्मन की जिरह, जुम्मन से जिरह शुरू की। अब हम इनको एक क्रम में लगाना है, कौन सा वाक्य पहले आया है, कौन सा उसके बाद आया है, कौन सा उसके बाद आया है। ठीक है, अब इनको क्रम में लगाते हैं। तो इसमें सबसे पहले कौन सा वाक्य आएगा? सबसे पहले आएगा जुम्मन शेख की एक बूढ़ी खाला थी। दूसरे नंबर पर आएगा उसके पास थोड़ी जायदाद थी परंतु उसके उनके निकट संबंधियों में कोई न था। तीसरे नंबर पर आएगा जुम्मन ने लंबे लंबे चौड़े वायदे करके वह जायदाद अपने नाम लिखवा ली थी। चौथे नंबर पर आएगा एक दिन संध्या के समय एक पेड़ के नीचे पंचायत बैठी। इसके बाद आना है अलगू चौधरी ने जुम्मन से जिरह शुरू की। छठे नंबर पर आना है सरपंच का आसन ग्रहण करते हुए जुम्मन ने जुम्मन में अपनी ज़िम्मेदारी का भाव पैदा हुआ। सातवें नंबर पर आना है थोड़ी देर बाद जुम्मन अलगू के पास आए और उनके गले से <clears throat> लिपट गए। तो इस तरीके से सातों वाक्य एक के बाद एक आने हैं। अगला प्रश्न है चार, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उनके <clears throat> सामने खाली जगह में किसने किससे कहा लिखिए। पहला कथन है, बेटा तुम्हारे साथ मेरा निभा न होगा, है तो मुझे रुपए दे दिया करो, मैं अलग पका खा लूँगी। ऐसा बोला था खाला जान ने किसको? जुम्मन से। दूसरा वाक्य, रुपए क्या यहाँ फलते हैं? ऐसा बोला था जुम्मन ने खाला जान से। तीसरा वाक्य है, शेख जुम्मन हम तुम्हारे पुराने दोस्त हैं, मगर इस समय तुम और बूढ़ी खाला दोनों <clears throat> अपनी निगाह में बराबर हो। ये बोला था अलगू ने जुम्मन से। चौथा वाक्य है, भाई पंचायत कर लो, जो कुछ तय हो जाए उसे स्वीकार कर लो। ये बोला था लोगों ने समझू साहू से। पांचवा वाक्य था, समझू के लिए उचित है कि बैल का पूरा दाम दे। ये बोला था जुम्मन ने समझू साहू से। छठा वाक्य है, पंच न किसी के दोस्त होते हैं न किसी के दुश्मन। ऐसा किसने बोला था? खाला जान ने जुम्मन से। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। आगे दिया गया है, <clears throat> नीचे लिखी पंक्तियों का आशय अपने शब्दों में लिखना है। ठीक, रजिस्ट्री की मोहर लगते ही खातिरदारी पर भी मोहर लग गई है। इसका अपने शब्दों में लिखना है। खालाजान की जायदाद की रजिस्ट्री जुम्मन के नाम होते ही जुम्मन ने अपनी खातिरदारी करना भी उनकी खातिरदारी करना भी बंद कर दिया, उनके मतलब खालाजान की। इसके बाद है, कुछ दिनों तक यूं ही रो धोकर काम चलता रहा। किसका काम चलता रहा? खाला जान का। खाला जुम्मन और उनकी पत्नी के बुरे व्यवहार को कुछ दिनों तो दिन तो चुपचाप रोकर बर्दाश्त करती रही। अगला सेंटेंस है, जुम्मन ने घृष्टता के साथ उत्तर दिया, रुपया क्या यहाँ फलते हैं? हैं? इसको अपने शब्दों में कैसे बोलेंगे? जुम्मन ने खाला की जायदाद लेने के बावजूद उनके खर्चा पानी मांगने पर उन्हें तरह उन्हें तरह से जवाब दिया, मानो वह उसी के रुपये मांग रही हो।
जुम्मन को यह फैसला आठों पहर खटकने लगा। इसको अपने शब्दों में कैसे लिखेंगे? अलगू ने जो फैसला दिया था जुम्मन को बहुत बुरा लगा था, दिन रात वह उसी के बारे में सोचता रहता था। नेक्स्ट वन is, मैं इस समय न्याय के सर्वोच्च आसन पर बैठा हूँ, सत्य से जो भर भी टल टलना मेरे लिए उचित नहीं है। ऐसा इसको अपने शब्दों में कैसे लिखेंगे? सरपंच के आसन पर बैठते हुए जुम्मन के मन में ख्याल आया कि वह न्याय का सर्वोच्च आसन है। इस समय उसे व्यक्तिगत दुश्मनी को भूलकर सिर्फ सही और गलत के आधार पर न्याय करना चाहिए। इसके बाद प्रश्न छः में लिखा है, भाषा के रंग मुहावरों का सही अर्थ से मिलान कर उसका वाक्य में प्रयोग करना है। पहला मुहावरा दिया है मोहर लग जाना, मतलब पक्का हो जाना, ये तीसरा होगा इसका सही। सिर माथे चढ़ना, चलो इसको अलग तरीके से देखते हैं। पहला वाक्य था मोहर लग जाना, पक्का हो जाना। हम्म इसका वाक्य में प्रयोग किस प्रकार से होगा? दिल्ली जाने के फैसले पर पिताजी की तरफ से मोहर लगते ही राजू खुश हो गया। दूसरा मुहावरा था सिर माथे चढ़ना, मतलब खुशी को स्वीकार करना। इसका वाक्य में प्रयोग किस तरीके से करेंगे? रितु अपनी माँ की दी हर एक वस्तु को सिर माथे चढ़ाती है। तीसरे नंबर पर आता है सन्नाटे में आ जाना, मतलब चुप रह जाना, साइलेंट हो जाना बिल्कुल। इसका वाक्य में प्रयोग किस तरीके से करेंगे? माँ ने जैसे ही मीरा से पूछा घर साफ करने को कहा, सॉरी, माँ ने जैसे ही मीरा से पूरा घर साफ करने को कहा वह सन्नाटे में आ गई। चौथा मुहावरा है कलेजा धक धक करना, मतलब अधिक घबरा जाना। इसका वाक्य में प्रयोग करेंगे, चोरी करते हुए पकड़े जाने पर सुरेश का कलेजा धक धक करने लगा। पांचवा मुहावरा है दिल का मैल धुल जाना, मतलब हमारा मन पूरी तरीके से साफ हो जाना, मन साफ हो जाना। इसका वाक्य में प्रयोग करेंगे, जैसे ही रजत ने अपनी गलती के लिए क्षमा मांगी सोनी के दिल का मैल धुल गया। इसके बाद प्रश्न छह का ख निम्नलिखित तद्भव शब्दों के तत्सम रूप लिखने हैं। इसमें पहला शब्द है निभा, निभा मतलब निर्वाह करना, निर्वाह। निठुर मतलब निष्ठुर। पहर, पहर का तत्सम रूप होगा प्रहर। घर, घर का तत्सम रूप होगा ग्रह। पूरा, पूरा तद्भव शब्द का तत्सम रूप होगा पूर्ण। भगत, भगत का तत्सम रूप होगा भक्त। इसके बाद अगले प्रश्न पर चलते हैं। तुम्हारी कलम से सरपंच कैसा होना चाहिए, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। ये हम बच्चों से पूछेंगे कि सरपंच कैसा होना चाहिए, ठीक। तो मैं अपने शब्दों में बताऊं तो सरपंच ऐसा होना चाहिए जो अपने प्राय दोस्ती दुश्मनी का भेद न करते हुए केवल सही गलत और सत्य असत्य के आधार पर न्याय करे। इसी के साथ इस पाठ की प्रस्तुति समाप्त होती है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारी वीडियो देखने के लिए। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। यदि कुछ गलती हो तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट टाइप कीजिए। धन्यवाद आप सभी लोगों का।